को दो दिन बढ़ाने का फैसला किया है। इस संबंध में संयुक्त सचिव निकाया गोहेन ने बुधवार को एक आदेश भी जारी कर दिया, जो सरकारी विभागों के साथ सारे निकायों, बोर्ड, मंडलों और स्वायत्तशासी संस्थाओं पर लागू होगा। यानी कि अब राजस्थान में 22 फरवरी तक तबादले हो सकेंगे। वहीं तबादलों पर से पाबंदी हटते ही हर महकमे में तबादलों का सिलसिला जारी है। जोधपुर पुलिस कमिश्नरेट ने भारी पैमाने पर फेरबदल किया गया है और पुलिस निरीक्षकों से लेकर कांस्टेबल्स तक के कर्मचारियों का तबादला किया गया है। पुलिस कमिश्नर ने इकतीस पुलिस निरीक्षकों का तबादला किया है। वहीं कई कर्मचारियों को पुलिस लाइन भेजा गया है तो कईयों के थानों को भी बदल दिया गया है। उधर पोस्टिंग की प्रतीक्षा में बैठे अधिकारी को भी फील्ड पोस्टिंग दे दी गई है। प्रदेश में तबादलों का दौर जारी है और प्रदेश की भजनलाल सरकार ने 10 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक के लिए तबादलों से बैन हटाया था, जिसको लेकर कल देर रात तक कई विभागों की तबादला सूचियां जारी हुई थी। लेकिन मेडिकल से जुड़े डॉक्टर्स, आरएएस और आरपीएस अधिकारियों के साथ कई अन्य विभागों के ट्रांसफर होने बाकी रह गए थे, जिसको लेकर अब प्रदेश सरकार ने तबादलों के लिए दो दिन का समय और बढ़ाया है। वहीं ट्रांसफर को लेकर जनप्रतिनिधियों को पहले से ही आगाह कर दिया गया था कि वे लोग ट्रांसफर के लिए अपनी इच्छा नहीं लिखें। यही कारण है कि इस बार तबादला नीति में कार्यकर्ता और संगठन से जुड़े हुए पदाधिकारियों को महत्व दिया जा रहा है और उनके माध्यम से की गई अनुशंसा पर तबादले भी हो रहे हैं।
प्रदेश में लोकसभा चुनाव से पहले तबादलों का दौर जारी है। भजनलाल सरकार बनते ही 10 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक के लिए तबादलों पर से बैन हटाया था। हालाँकि शिक्षा विभाग में थर्ड ग्रेड टीचरों का तबादला नहीं होगा, जिसके लिए शिक्षा मंत्री ने पहले ही कह दिया था। लेकिन अन्य विभागों में जिस तरह से 10 तारीख से लेकर 20 तारीख तक का समय दिया गया था, जिसको लेकर देर रात तक कई सूचियां है जो राज्य सरकार और विभागों ने निकाली थी। हालाँकि मेडिकल से जुड़े डॉक्टर्स की लिस्ट नहीं आई थी और इसके साथ साथ अगर बात की जाए आरपीएस अधिकारी हो और कई आरएस अधिकारी है, इनकी तबादला सूची आनी बाकी है। लेकिन तबादलों को लेकर जिस तरह से भजनलाल सरकार ने अब दो दिन बढ़ा दिए है, तो कह सकते हैं अब दो दिन में और भी तबादलों की लंबी लिस्ट आएगी। लेकिन इन तबादलों से पहले पूर्ववर्ती सरकार ने 15 जनवरी 2023 को तबादलों पर बैन लगा दिया था। लेकिन विधानसभा चुनाव से पूर्व आचार संहिता लगने के दौरान जो आचार संहिता की गाइडलाइन में आने वाले अधिकारी थे, उनका ट्रांसफर हुआ था। लेकिन भजनलाल सरकार ने इस बार जिस तरह से 10 फरवरी से लेकर 20 फरवरी तक का समय दिया था और अब दो दिन बढ़ा है, तो कह सकते हैं अभी बड़े स्तर पर और कई तबादले होंगे। लेकिन सरकार ने इस बार जनप्रतिनिधियों की नहीं सुनकर आम कार्यकर्ता जो बीजेपी का है या पन्ना प्रमुख है, उनकी डिजायर को महत्व दिया है। और यही कारण है कि जिस तरह से तबादलों का दौर प्रदेश में चल रहा है, बड़े स्तर पर लंबी लंबी जंबो लिस्ट आ रही है, जिसमें सभी विभागों के अधिकारी और कर्मचारियों को बदला गया है। यहाँ तक कि कई कर्मचारियों को एपीओ भी किया गया है।
लेकिन आने वाले दो दिन जिस तरह से भजनलाल सरकार ने बढ़ाए है, उसमें और तबादलों की लिस्ट लंबी जारी हो सकती है। अरुण हर्ष, NDTV Rajasthan, जोधपुर।